नमश्कार दोस्तों जै श्री राम जै बागी श्वर्धाम जै लक्ष्मी माता यदि किसी कारणवश आप से कोई चूक हो गई है और आप धन तीरस की उपाय करना भूल गए है तो आप बिल्कुल भी घपराईए मत क्योंकि आज की ये वीडियो केवल आप ही के लिए है यदि किसी कारणवश आप धन तीरस पर मतालक्ष्मी को प्रसन करने के लिए अचूक उपाय नहीं कर पाये हैं तो आपको बिल्कुल भी परिशान होने की आवश्यक्ता नहीं है आप दिवाली की रात को भी कुछ अचूक उपाय कर सकते हैं और ये उपाय इतनी प्रभाव शाली और इतने अचूक होंगे कि आप तुरंद की तुरंद ही इनका प्रभाव भी देख सकते हैं दोस्तो धन की दीवी लक्षमी को खुश करने के लिए यूतो जोतिश में बहुत सारे उपाय बताए गए हैं जिनका प्रियोग कभी भी किया जा सकता है लेकिन धन व्रधी के लिए कुछ ऐसे अचूक उपाय होते हैं जिनक केवल खास अफसरों पर ही किया जाता है कुछ खास दिन होते हैं जबकि आप इन उपायों को कर सकते हैं उन्हीं में से एक खास दिन है दिवाली का दिन ये दिन सिद्धी और साधना का माना जाता है जोतिश और तंत्र शाष्त्र में इस दिन को बहुत ही खास माना गया है दिवाली के दिन किये जाने वाले कुछ अच्चोक उपाय अपना कर आप अपनी सभी मुश्किलों से छुटकारा पा सकते हैं कहने को तो ये उपाय बेहत ही छोटी छोटे हैं लेकिन इनसे आप अपनी जीवन में बहुत ही बड़ा फायदा ले सकते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी प्रार्थना है कि आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और कमेट बॉक्स में जै मालक्षमी जरूर लिखें जिससे कि मालक्षमी की किर्पा सदेवाप पर बरस्ती रहे दोस्तो एक और बात ये बहुत ही छोटी सी वीडियो है इसलिए आप इस वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा नहीं तो आपको ये उपाय समझ में नहीं आएंगे आप इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आप इन उपायों को सही प्रकार से कर पाएंगे दिवाली की शाम को आप साबूत उड़त दही और सिंदूर लेकर पीपल की जड़ में रख देए पेड के नीचे एक दीपक भी जलाएं और आप विश्वास कीजिए इससे आपकी आमदनी बढ़ेगी आपकी तरक्की के रोजगार के नए-नए रास्ते खुलेंगे बस आपको दिवाली की शाम को ये उपाय जरूर से जरूर कर लेना है दूसरा उपाय दिवाली की दिन आप पीपल का पत्ता लें उस पर कुम-कुम लगाये और फिर उस पर लड़ो रखकर हनुमान जी को भोग लगाते ऐसा करने मात्र से ही आपकी सारी परिशानिया दूर हो जाएंगी दिवाली पर किये जाने वैला तीसरा उपाय दिवाली की रात को उल्लो की तस्वीर तिजोरी पर लगाये जिहां दोस्तों आपको उल्लो की एक तस्वीर ले लिनी है उल्लो की उस तस्वीर को आप तिजोरी पर लगाये उल्लो माता लक्षमी का वाहन है और वह हर पूर्णिमा को पीपल का चक्कर लगाता है जहां माता लक्ष्मी विराजती है यदि आप ऐसा करेंगे तो मा लक्ष्मी खुश हो जाएंगी और आप पर जम कर किर्पा बरसाएंगे चोथा उपाए लक्ष्मी पूजन में पीले रंकी कोड़ियों का इस्तिमाल करें यदि आप पीले रंकी कोड़ियों का इस्तिमाल करेंगे तो मा लक्ष्मी बहुत जल्दी प्रसन हो जाएंगी नारियल को भी पूजा स्थान पर रखें इससे मालक्षमी बेहत जल्द आपर प्रसन होंगी और अपनी किर्पा बरसाएंगी पाँच्वा उपाए दिवाली के मध्या रात्री के बाद घंटी बजाएं तैंतर शाष्ट्र में ऐसा कहा जाता है इससे नकारत्मक शक्तियां दरीदिता घर में नहीं ठहरती है और घर में सुक शांती बनी रहती है जब आप दिवाली की मध्या रात्री में अपनी घर के मंधिर में घंटी बजाएंगे तो ऐसा करने से आपके घर के अंदर और आपके घर के आसपास भी जितनी नकारत्मक शक्तियां हैं वो सब वहाँ से चली जाएंगी और उसकी जया आपके घर में एक सकारत्मक शक्ति व्याप्त हो जाएगी तो आप ये उपाय जरूर करिएगा चटा उपाय दोस्तों ये घर में सुक्सम्रद्धी लाने के लिए बहुत ही अचूक उपाय है दिवाली के रात आप चांदी की कटोरी में कपूर जलाकर देवी लक्ष्मी की आर्थी करें यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके धन में व्रद्धी होगी आपका जो धन है वो फालतों के खर्चों में नहीं जाएगा जैसे कि डोक्टर के और वकीलों के इस टाइप के खर्चों से आप बच जाएंगे और आपके धन में हमीशा व्रद्धी होती रहेगी दोस्तों ये जो चटा उपाय है ये घर में सुक समरिद्धि लाने के लिए बेहद अचूक उपाय है यदि दिवाली की रात को आप इस उपाय को करेंगे तो आपके धन धानने में दिन दोनी रात चोगनी तरकी होगी आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा दिवाली की रात आप चांदी के कटोरी में कपूर जलाकर देवी लक्षमी की आरती करें यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके धन में व्रधी होगी आपका धन फालतू के खर्चों में नहीं जाएगा यदि आप बिजनस करते हैं तो बिजनस में आपकी नए-ने डील होंगी और यदि आप नोकरी करते हैं तो नोकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे इसके अलावा आप स्फटिक का श्रीयंत्र लाल कपड़े में लपेट कर अपनी तीजोरी में रखें ऐसा करने से आपके धन धानिय में और अन भंडार में भी कभी कोई कमी नहीं होगी सात्वा उपाए दिवाली के दिन किसी मंदिर में जाडू का दान जरूर करें दिवाली के मध्या रातरी में चोराहे पर आप एक दीपक जला कर जरूर रखें और ध्यान रखें कि ऐसा करते समय आप पीछे मुड़कर बिल्कूल भी न देखें इससे आपकी जो भी परिशानिया हैं आप उन सभी परिशानियों से चुटकर अपा लेंगे आठवा उपाए दिवाली के दिन काली हल्दी देवी लक्षमी को अरपित करें पूजा के बाद हल्दी को लाल कपड़ी में बांद कर धन रखने वाले स्थान पर रखें ऐसा करने से निरंतर आपकी संपत्ति बढ़ती रहेगी जल्दे और अचानक धन लाब के लिए दिवाली की शाम किसी बरगत के पेड़ की जटा में गांट लगाए धन लाब मिलने के बाद आप इस गांट को ध्यान से खोल दे दोस्तों ये बहुत ही छोटे छोटे से और बहुत ही साधारन से उपाए है लेकिन इनके लाब बेहत ही अधबूत है आप अपनी सुईधा नुसार कोई भी उपाए कर सकते हैं आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुप कामनाए यदि आपको हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही साथ इस वीडियो को अपनी दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शेयर करके आप भी पूर्ने के भागेदार बनिए आप से पूर्ने भीट होगी इसी प्रकार की जानकारी के साथ अपना ध्यान रखिए, सुवस्त रहिए, सुरक्षित रहिए जै मालक्ष्मी